जय भवानी, आप सभी का अपने YouTube channel exam junction tak study पर स्वागत है। टीजर्स आप देख रहे होंगे। बात है उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की तरफ से जो है एक ऐसी चीज़ की जा रही जो प्रतियोगी छात्रों को कहीं ना कहीं साल भर के बाद नियर अबाउट जो वक्त बीत गया और आयोग ने सिर्फ इतना निर्णय लिया कि NORMALISATION की तरफ जो है आयोग ने एक प्रकार से देखा जाए तो कदम बढ़ा दिया है। इसलिए प्रतियोगी छात्र जो है आंदोलन करने के लिए फिर मजबूर हो गए और समझ में नहीं आता है कि सरकारें क्या सोचती हैं। सत्ता प्राप्त करने के लिए सरकारें जो है चुनाव के समय में हर एक चीज़ हथकंडे अपनाती हैं कि उनको सत्ता मिल जाए। प्रतियोगी छात्रों के सामने सिर्फ एक होता है कि फार्म अप्लाई करने के बाद वो अपने करियर को जो है एक सही मुकाम तक पहुंचाने के लिए जद्दोजहद करते हैं और जिसमें पढ़ाई करते हैं, सब कुछ स्ट्रगल करते हैं, हर एक प्रतियोगी छात्र जानता है। लेकिन उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के द्वारा जो है फरवरी माह में कैंसिल होने के बाद समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी, उसके बाद मार्च में परीक्षा होनी थी पीसीएस 24 प्रीलिम्स की, उस परीक्षा को अभी तक आयोजित न करा के जो है सीधे जो है परीक्षा दिसंबर में टेंटेटिव बताया गया कि मिड दिसंबर तक परीक्षा का आयोजन होगा। इसमें कुछ हद तक ये दिखता है कि आयोग खुद ही ये चाहता है कि प्रतियोगी छात्र जब विरोध करेंगे तो हमारे पास एक ऑप्शन होगा और हम इस परीक्षा को अप्रैल माह में फिर कराएंगे। ऐसा जो है प्रतीत होता है कि आयोग सब कुछ एक बनी बनाई साजिश के तहत इस तरह का निर्णय लिया गया कि प्रतियोगी छात्र इसको पसंद नहीं करेंगे और विरोध करने के लिए आगे आएंगे, फिर हमें ऑप्शन मिल जाएगा और हम इस परीक्षा को अप्रैल में फिर आराम से कराएंगे। क्योंकि अगर वैसे ये कहते तो फिर प्रश्न चिन्ह ये उठता कि एक साल बाद जो है प्रीलिम्स की परीक्षा का आयोजन उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग कराने जा रहा है, तो तमाम तरह के प्रतियोगी छात्र मांग भी करते कि ये छोड़ दीजिए, वो छोड़ दीजिए, जैसा कि प्रतियोगी छात्रों के यहाँ पे नुकसान होता दिख रहा है। अब NORMALISATION की प्रक्रिया इतनी पेचीदी है कि यहाँ पे जो है एक एक प्रश्न को लेकर के जद्दोजहद शुरू हो जाए कि NORMALISATION से 5 से 6 क्वेश्चंस में अगर दोनों पाली में पेपर होते हैं ना तो अच्छी खासी मेरिट में अंतर देखने को मिलेगा। तो फिर वो भूल जाइए कि 96 क्वेश्चन पे प्रीलिम्स होता है कि 76 क्वेश्चन पे प्रीलिम्स होता है, ये कोई अनुमान नहीं लगा सकते। इवन आयोग के मेंबर भी ये खुद नहीं कह सकते निकल के NORMALISATION की प्रक्रिया बहुत आसान है। हर किसी को पता है कि ये इतनी पेचीदी प्रक्रिया है। पहले मेंस की प्रक्रिया में ये चीज़ें होती थी और उसका खामियाजा हर एक प्रतियोगी छात्र अच्छे से भुगता होगा जो उस चरण से गुजरा होगा कि NORMALISATION में कैसे कैसे पलट जाते थे रैंक, जो अच्छी खासी रैंक वाले जो है जो काफ़ी लेबोरियस होते तो चले जाते थे नीचे, और जो पहले वो तो अच्छा खासा रैंक पा जाते थे। सब कुछ मिला के यही है कि कल की डेट में ग्यारह तार सॉरी कल की डेट में जो है आंदोलन 11 बजे जो है गेट नंबर 3 पर जो है उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग पे प्रतियोगी छात्र जो है शांतिपूर्वक जो है अपनी मांग को रखेंगे, जिसमें मांग उनकी सिर्फ इतनी है कि आयोग जो है निर्णय ये ले कि परीक्षा एक दिन में कंडक्ट कराए। खासकर उत्तर प्रदेश के 22 करोड़ की आबादी में एक ऐसी परीक्षा होती है जो कि सुप्रीम परीक्षा होती है स्टेट लेवल पे। उस परीक्षा का आयोजन अगर इस तरह से किया जाएगा, जैसे कि खबरों में आप सुने भी होंगे, जाने भी होंगे, आपको इस चैनल पे बताया भी गया था कि पुलिस का एग्ज़ाम जो हुआ है, इसमें लगभग 40 लाख लोग जो है प्रतिभाग किए थे और उसमें जो परीक्षाओं को इस तरह से कराया गया, उसके बाद जो है उसी आधार पे जो है उत्तर प्रदेश लोक सेवा महज छः लाख नियर अबाउट लोगों की परीक्षा कराने के लिए निर्णय ले रहा है। तो इससे मान के चलिए कि कितना बड़ा नुकसान होगा प्रतियोगी छात्रों का। अगर उस तरह से चार पाली में पेपर होगा, दो दिन में होगा, तो NORMALISATION जो होते हैं वो कहीं से भी जो है सही नहीं होंगे। इसलिए अपनी बात को जो है शांतिपूर्वक रखने के लिए अधिक से अधिक संख्या में पहुंच के आयोग को और शासन को ये अवगत कराएं कि प्रतियोगी छात्रों का इससे बहुत ही नुकसान होगा। इसलिए उनके पक्ष में जो है कोई जो है निर्णय जो है उचित तरीके से लिया जाए और परीक्षा कोशिश ये की जाए कि परीक्षा को डिले न किया जाए, तय समय रहते परीक्षा का अब आयोजन जो है प्रीलिम्स का उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग कराए। जहां तक बात है माननीय मुख्यमंत्री जी की, तो आपको ये बता दें कि महाराज जी के संदर्भ में बातें अगर की जाए ना, तो महाराज जी के द्वारा जो भी निर्णय लिया जाता है ना, वो एकदम नीट एंड क्लीन लिए जाते हैं, मगर उनके तक जो बातें पहुंचती हैं ना, उसको एकदम खिचड़ी बना के पहुंचाई जाती हैं और खिचड़ी बना के पहुंचाई जाती हैं, इसलिए वो चीज़ें जो है शासन स्तर से अगर कहा जाए, यानी कि माननीय मुख्यमंत्री जी के संज्ञान में ये बातें जो पहुंचाई जाती जिसके माध्यम से वो लोग ऐसे ही पहुंचाते ही हैं कि वहाँ पे निर्णय लेना थोड़ा कठिन हो जाता है। इसलिए शासन सरकार की कोई भी यहाँ गलती नहीं, यहाँ पे आयोग के द्वारा जो है इस प्रकार की ढिलवाही की गई। तय रहते समय रहते जो है अक्टूबर में जो परीक्षा होनी थी 26 को, उसके पहले ये डिसाइड नहीं किया गया परीक्षा ऐसे कराई जाएगी। फिर उसके बाद जो है वो नियम आया स्टेट गवर्नमेंट का कि ऐसे ऐसे परीक्षा करानी है, उसको लेकर के आयोग ने अपनी बात को नहीं रखा कि ऐसे परीक्षा नहीं हो सकती पीसीएस की, जबकि आपको ये भी पता होगा कि पीसीएस जैसी परीक्षाओं को लेकर के शासन स्तर से कोई रुकावट नहीं थी। ये था कि आयोग अपने स्तर से निर्णय लेकर परीक्षा का आयोजन करा सकता है, लेकिन वहाँ पे भी आयोग विफल रहा। तो अब आयोग जो है ऐसे मोड़ पे ला करके पीसीएस प्रीलिम्स परीक्षा को खड़ा किया है कि प्रतियोगी छात्र अपनी मांग को रखने के लिए मजबूर हो गए और वो आंदोलनरत फिर हुए एक बार, जो कि उनकी पढ़ाई पे कितना प्रभाव पड़ा। आज के डेट में जो है किसी भी प्रतियोगी छात्र को ये क्लियर नहीं है कि वो समीक्षा अधिकारी की तैयारी करे कि बीपीएससी की तैयारी करे कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा प्रीलिम्स पीसीएस 24 की तैयारी करे या टीजीटी पीजीटी की तैयारी करे, जो कि वो भी पेंडिंग है। तो इस प्रकार से अब किसी भी परीक्षाओं का आयोजन एग्जैक्ट नहीं, जबकि आयोग बनाया किस लिए जाता है ये सभी को पता होगा। तो वीडियो बनाने का सिर्फ यही था कि जितने भी लोग प्रतियोगी छात्र हैं वो अधिक से अधिक संख्या में पहुंच के आयोग के जो है कल की डेट में जो है 11 बजे के तक पहुंच जाएं और गेट नंबर 3 पे अपनी बात को शांतिपूर्वक रखें, ताकि आयोग जो है इस पे निर्णय ले प्रतियोगी छात्रों के पक्ष में। और शासन स्तर पे जहां तक बात सरकार की है तो सरकार पूरा प्रतियोगी छात्रों के साथ खड़ी है। बस सरकार के पास तक जो बातें पहुंचती हैं सरकार उसी पे निर्णय लेती है। शायद ये बातें नहीं पहुंची थी कि प्रतियोगी छात्रों के इससे नुकसान होगा तो क्या ये किया जाए कि न किया जाए। तो कहीं ना कहीं आयोग की थोड़ी सी यहाँ लापरवाही है। आयोग को भी इस पर विचार करना चाहिए और प्रतियोगी छात्रों के हित में निर्णय ज़रूर आयोग लेगा। बस ये है कि अपनी बात को रखने के लिए शांतिपूर्ण ढंग से जो है सारे प्रतियोगी छात्र जो है अपनी मांग को रखेंगे। कल की डेट को याद रखिएगा। ये वीडियो आप देख रहे थे exam junction tak study YouTube channel के माध्यम से। मिलते हैं अगली बड़ी खबर वीडियो के साथ।